Hello friends, स्वागत है आप सभी लोगों का आज के इस वीडियो में। तो दोस्तों, अगर आपने भी अपना facebook account क्रिएट किया है तब से लेके आज तक जितने भी पोस्ट या फोटो वीडियो के नीचे लाइक या कमेंट किया है और उसको आप रिमूव करना चाहते हो वन क्लिक में, तो कैसे वो कर सकते हो, तो इसी के बारे में आज की इस वीडियो में आपको पूरी प्रोसेस के साथ बताने वाले हैं कि कैसे आप 2024 में अपने आईडी के थ्रू जो भी फ़ोटो वीडियो में लाइक या कमेंट किए हैं वो वन क्लिक में रिमूव कर सकते हो। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जिस अकाउंट के थ्रू आपको फ़ोटो वीडियो या कमेंट को रिमूव करना है उस आईडी को अपने फेसबुक एप्लीकेशन में लॉगिन कर देना है। तो हमने पहले से ही हमारी आईडी को लॉगिन करके रखा है फेसबुक एप्लीकेशन में। उसके बाद आपको उसको ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ आपको ऊपर की साइड थ्री लाइन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस यहाँ देखने को मिल जाएगा। यहाँ आपको नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करना है। उसके बाद यहाँ आपको हेल्प एंड सपोर्ट के ऑप्शन के नीचे सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ आपको फिर से सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ आपको नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करना है। उसके बाद यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको योर एक्टिविटी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसके नीचे सबसे पहले नंबर पे एक्टिविटी लॉग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ आपको अपनी facebook id की पूरी एक्टिविटी यहाँ आपको देखने को मिल जाएगी। Public post, public tag, story, activity, page like, सारी एक्टिविटी यहाँ आपको देखने को मिल जाएगी। इसमें से आपको यहाँ आप देख सकते हो लाइक एंड रिएक्शन और उसके साइड पे कमेंट, लेकिन यहाँ आपको इस जो ब्लू लाइन में देखने को मिलता है उस पर आपको क्लिक नहीं करना है। अगर आप इसके थ्रू अपने लाइक या कमेंट को रिमूव करना चाहोगे तो सिर्फ वन बाय वन ही रिमूव होगा और आप एक साथ सारी कमेंट या लाइक को रिमूव नहीं कर सकते हो। तो इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ देख सकते हो योर एक्टिविटी अक्रॉस Facebook का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और यहाँ आपको नीचे की साइड एरो का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ आप देख सकते हो कमेंट एंड रिएक्शन। उसके बाद यहाँ भी आपको नीचे की साइड एरो का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ आप देख सकते हो comments and like and reaction. तो सबसे पहले हम कमेंट का ऑप्शन देख लेते हैं। तो जैसे हम कमेंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ आप देख सकते हो इस आईडी के थ्रू हमने जिस जिस पोस्ट में कमेंट किया होगा यहाँ आपको देखने को मिल जाएगी। उसके बाद यहाँ आप देख सकते हो यहाँ हमें ऑल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो जैसे ही हम ऑल पे क्लिक करते हैं तो हमने जो भी कमेंट किया होगा जिस जिस पोस्ट में वो सारी डिटेल यहाँ हमें देखने को मिल जाएंगी और सारा यहाँ एक साथ सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद नीचे की साइड यहाँ आपको रिमूव का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो सिंपली उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ आपको फिर से रिमूव के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ आपको अपनी फेसबुक आईडी का पासवर्ड इंटर करना है। तो सबसे पहले हम हमारे फेसबुक आईडी का पासवर्ड इसमें इंटर कर देते हैं। उसके बाद यहाँ आपको नीचे की ओर सबमिट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ थोड़ा लोडिंग हो रहा है, यहाँ आप देख सकते हो।
तो सक्सेसफुली यहाँ आप देख सकते हो हमारी सारी कमेंट यहाँ से रिमूव हो गई है। जब से हमने facebook account किया था तब से लेकर आज तक जो भी हमने कमेंट की थी वो सारी यहाँ से रिमूव हो गई है। उसके बाद देख लेते हैं लाइक का। उसके बाद यहाँ आपको फिर से कमेंट के ऑप्शन के नीचे की साइड यहाँ आपको लाइक का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, लाइक एंड रिएक्शन का। तो उस पर आपको क्लिक कर देना है लाइक को रिमूव करने के लिए। उसके बाद यहाँ आप देख सकते हो आपने जितने भी फ़ोटो वीडियो या पोस्ट में लाइक किया होगा यहाँ सारी डिटेल यहाँ आपको देखने को मिल जाएगी। उसके बाद यहाँ आपको पूरा ये पेज लोड कर देना है। उसके बाद यहाँ आपको ऊपर की साइड आना है। उसके बाद यहाँ आपको ऑल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ जितना भी पेज लोडिंग हुआ होगा वो सारा यहाँ सिलेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ आप देख सकते हो अभी 16 लोडिंग हुआ है, तो हम ये रिमूव कर देते हैं। उसके बाद यहाँ आप देख सकते हो रिमूव का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ भी हम रिमूव का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ आप देख सकते हो जिस जिस पोस्ट या फ़ोटो वीडियो में हमने लाइक किया था वो सारे यहाँ से रिमूव हो गई है, जितना हमने सिलेक्ट किया था उस तक का। तो यही थी कुछ सिंपल ट्रिक जिसकी मदद से आप अपने facebook account क्रिएट किया है तब से लेके आज तक की सारी कमेंट या लाइक को बड़ी आसानी से रिमूव कर सकते हो। तो यही था आज का वीडियो। आई होप आप सभी को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को लाइक कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching this video.